आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एलॉन मस्क इंडिया आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, इसमें काफी बातें छपी हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे कि एलॉन मस्क यानी कि टेस्ला चाइना क्यों जा रहा है, इंडिया क्यों नहीं आ रहा है। ये बातें एलॉन मस्क ने डाली थी, हम सब बहुत खुश हुए थे कि ये मजा आएगी, स्टेशन पे उतरेंगे, सीधा बुलाएंगे टेस्ला स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर छह पे आ जाओ, लखनऊ छोटी लाइन से, उसके बाद टेस्ला अपने आप आ जाएगी, हम अपने आप घर चले जाएंगे, ऑटो का खर्चा बच गया या फिर ओला उबर का खर्चा बच गया। लेकिन अभी लगता तो नहीं कि ऐसा कुछ होगा, क्योंकि यहाँ टेस्ला सीईओ चाइना <laughs> चले गए हैं, एलॉन मस्क इस समय चाइना में है। तो चाइना क्यों जरूरी है इंडिया से ज्यादा? भाई देखो, ये सीईओ एलॉन मस्क जो है वो चाइना में उतरे और बड़ा मजा आया चाइना वाले को, उन्होंने कहा, और पोस्टपोन कर दिया इन्होंने, है ना। बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं, बातें छौंकने में तो नंबर वन कि हाँ नहीं, देखिए बातें ऐसा तो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि एलॉन मस्क वाकई एक जीनियस है, ठीक है ना। और लेकिन भारत के लिए तो बड़ी बातें छौंकी। खैर इसमें हमारी भी गलती है, ऐसा सारी गलती यहाँ पे एलॉन मस्क की नहीं है। देखो यार, ये, ये सब है बिजनेसमैन, कैपिटलिज्म है, यही देश भारत को भाव नहीं देते थे, यही एंटरप्रेन्योर्स कहते थे भारत में कौन इन्वेस्ट करेगा, है ना, है तुम लोग ये बुक के नंगे ऐसे बोलते थे लोग, लिटरली ये वर्ड्स थे। लेकिन हमने अपनी पावर से दिखा दिया। एक समय हम जब यूरोप और अमेरिका चड्डियों में घूम रहे थे तब हमारी सिविलाइजेशन बहुत डेवलप थी, बट अब उसको लेके अब ऐसा तो नहीं कि हमेशा ही गर्व करें, है ना। हमको समझना पड़ेगा कि रियलिटी क्या है, रियलिटी चेक तो लेना ही पड़ेगा। लेकिन अब चीजें बदल रही हैं, ठीक है, और टेक्नोलॉजी की दुनिया है। बट आप एक चीज मान के चलिए कि इसमें बुरा मानने वाली बात नहीं है, पैसा जहां पे होगा वहीं जाएगी कंपनी, सिंपल सा कंसेप्ट है और ये हर किसी के ऊपर लागू होता है। 99.9% लोग कितना भी बोल ले, लेकिन आप खुद अगर आपको पैसा ज्यादा मिले तो आप भाग जाओगे फॉरेन, भूल जाओगे ये देश से मेरे, है ना। या तो आप संत हो या तो बहुत बड़े देशभक्त हो, वरना मैक्सिमम लोग पैसे को ही तवज्जो देते हैं। तो टेस्ला के Elon Musk full self driving ये प्रमोट करने जो हैं वो चाइना पहुंचे हैं, और उसके बाद बोला कि चाइना ग्लोबल सप्लाई चेन में बहुत आगे है, most valuable electric car vehicle है। लेकिन चाइना क्यों एलॉन मस्क गए? उसका रीजन ये है बैटरी, बैटरी का चक्कर बाबू भैया, बैटरी का चक्कर। बात यह है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है वो चलते किससे हैं? वो चलते हैं लिथियम से, लिथियम बैटरी। तो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है वो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग में। अब एलॉन मस्क ने रॉबिन जिंग से मुलाकात की, जो कि चेयरमैन है जो CATL सबसे बड़ा चाइनीज का जो बैटरी जायंट है, जो बैटरी सबसे बड़ा बैटरी प्रोड्यूस करता है। भाई देखो, ये जो कंपनीज होती हैं वो जहां से लिथियम आते हैं उनसे डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट साइन करती हैं। लिथियम इनके पास है, बैटरी बनाने का इनका काम है। तो China Contemporary Amperex Technology Co Limited CATL, उससे उन रॉबिन जिंग से मुलाकात की जो इनके चेयरमैन हैं।
अब तो CATL पूरी दुनिया में आधी से ज्यादा बैटरी तो यही बना रहे हैं, 66% बैटरी जो है वो ये बना रहे हैं। और आने वाले समय में देखिए लगातार रिपोर्ट छप रही हैं, आप रिपोर्ट्स को छोड़ दो, अब ये हम महसूस कर रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से हम पर क्या असर पड़ रहा है। नदियाँ सूखती जा रही हैं, कहीं वाटर क्राइसिस, कहीं भयानक बारिश, जहां पे बारिश नहीं हो रही थी वहां बारिश, और सबसे बड़ी बात इतनी गर्मी, असहनीय गर्मी हमको देखने को मिल रही है। तो 66% जो बैटरी प्रोडक्शन है वो CATL देखता है, राइट। और ये सबसे बड़ा सप्लाई ग्रुप है टेस्ला के लिए। बाकी और भी बड़े जो मेजर ऑटोमेकर्स है जैसे Volkswagen AG, Toyota Motor Corp, उन सबको भी ये बैटरी जो है वो सप्लाई करता है। तो टेस्ला का जो सबसे बड़ा प्लांट है वो शंघाई में है। अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोडक्शन की बात करें तो चाइना ने अमेरिका को छोड़ दिया, यूरोप को छोड़ दिया, है ना। और इस समय टेस्ला जो है, आप ये समझिए कि भले ही वो कितनी भी बात बोले, लेकिन वो चाइना से ही, क्योंकि जहां से बैटरी प्रोड्यूस हो रही है, मेन कंपोनेंट है, आगे जाने वा, आगे आने वाले समय में यही इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वो तबाही मचाने वाला है। मतलब यही जो बैटरीज है वो तबाही मचाएंगी। बैटरी की जरूरत है आपको, लिथियम की जरूरत है, तो इससे तो आपको नजदीकियां बढ़ानी पड़ेगी। तो अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करें तो सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट शंघाई में लगाया था, है ना। अब चाइना ने, देखिए चाइना की पॉलिसी बहुत बढ़िया, हम कितना भी बोल लेना, लेकिन जब आप पेपर वर्क करने जाओगे भारत में तो पसीने छूट जाते हैं। और चाइना में ये काम काफी आसान है, कोई भी बिजनेस सेटअप करना। चाइना ने यह भी बोला कि जो भी फॉरेन कार मेकर्स है वो यहां पे आए और फुली ओन्ड सब्सिडरी जो है वो देश में बनाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो शंघाई प्लांट की अगर बात करें तो 10 लाख यूनिट टेस्ला प्रोड्यूस करता है, जो कि सबसे ज्यादा सक्सेसफुल, देखिए मॉडल 3 इनका सबसे ज्यादा सक्सेसफुल है और मॉडल वाई भी, तो ये दोनों सबसे ज्यादा शंघाई में प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। साथ ही साथ ये फैक्ट्री जो है वो अमेरिका के बाहर है। अब आपको बता दूं कि अब जो टेस्ला है वो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप सब जगह अपनी कार जो है वो बेचता है। इंटरनल कंबशन इंजन की बात करें तो वहां पे भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी यहां पे इनको मिल रही है। लेकिन देखिए अपॉर्चुनिटी चाइना में भी है, भारत में भी है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है और भारत में अगर किसी ने ईवी सस्ता बेच दिया तो लाइन लग जाएगी। हमने ओला के साथ ये देखा। तो भारत इस समय बैटरी के इंपोर्ट पे काम करता है कि हम कहीं से बैटरी आए तो हम काम करें। अभी अगर बात करें तो भारत की जो सप्लाई है वो काफी ज्यादा फ्रैगमेंटेड है, तो हम बनाते नहीं है, हम बाहर से बैटरी मंगाते हैं तब हमारे बैटरी बनती है। मतलब बाहर से हम जो बैटरीज है वो इंपोर्ट करते हैं और तब हमारे यहाँ वो बैटरी कार में डाली जाती है। तो जैसा कि हमने बताया कि सबसे important lithium, hydrogen, helium, lithium, atomic number 3 बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉन आसानी से टूट जाते हैं, एक फ्री इलेक्ट्रॉन होता है वो आपका इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए काफी है।
तो अभी जो लिथियम आयन बैटरी है, सबसे बड़ी डिमांड कहाँ पे है? लैपटॉप में, मोबाइल में, टैबलेट्स में, ये भी सब लिथियम से ही बनते हैं, ठीक है। जितनी भी बैटरी है उसमें इनका यूज होता है, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट का राजा है लिथियम। तो ईवी सेल्स की बात करें तो इस समय वन जी डब्ल्यू एच है, वहीं अगर इलेक्ट-, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो four point five G W H है, राइट। तो भारत चाह रहा है, देखिए भारत ने प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव कि भाई आप पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए हमने बहुत सारे ऑफर्स आपके लिए निकाले हैं, आपको हम सब्सिडीज देंगे, आपको यहाँ पैसा नहीं देना है, आप लैंड में अगर आप खरीदोगे तो आपको हम इंसेंटिव देंगे, तो सब पीएलआई के अंदर आता है। और पीएलआई बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए ही ये स्कीम जो है वो बनाई गई है। तो अब यहाँ एडवांस्ड केमिस्ट्री सेल, आपने क्लास ट्वेल्थ की केमिस्ट्री पढ़ी है, उसमें सेल एक चैप्टर है जिससे सवाल जरूर पूछा जाता है। उस समय मुझे लगता था अरे यार बस इसको रट लो, उसमें अलग-अलग रिएक्शंस थे, लेकिन आज पता चला कि सब उसी पे ही काम कर रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर वही है। हालांकि उसमें एग्जाम में मार्क्स चार पांच के ही आत-, नंबर के ही आते हैं, ज्यादा नहीं। तो अभी एसीसी जो है वो बहुत ही क्रूशियल कंपोनेंट है लिथियम आयन बैटरीज का। तो नीति आयोग ने यही बोला है कि भारत इस समय बहुत बढ़िया पोजीशन पे है और ग्लोबल मार्केट की बात करें तो एक बहुत बड़ा शेयर भारत लेगा, तेरह परसेंट ग्लोबल बैटरी डिमांड का भारत से आएगा दो हज़ार तीस तक, ठीक है, यानी कि अगले छह सालों तक। भारत की जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी है वो पिछले महीने रिलीज की थी। दो हज़ार अठारह में जो अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ, उन्होंने कहा था कि अभी देखिए इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी की जरूरत नहीं है, क्योंकि टेक्नोलॉजी अभी वो टेक्नोलॉजी यहाँ पे आई नहीं है। बात सही भी थी उनकी, लेकिन अब दोस्तों मैंने बताया ना कि जैसे जैसे लाइबिलिटीज देशों पे बढ़ रही है कि आपको फ्यूल्स हटाने हैं, उससे आप कम करना है, आपको हाइड्रोकार्बन हटाना है, तो आप इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ ही जाएंगे। भारत ने भी अभी जो complete knockdown CKD custom duty motor vehicles पे, अगर आप, अ, पूरी प्रॉपर इलेक्ट्रिक व्हीकल अगर आप मंगाते हैं तो वो बढ़ा दी है। तो मोटर कार्स, मोटरसाइकिल से सब दस से पंद्रह परसेंट महंगा, तो अच्छा खासा, यानी कि आप बाहर से मंगा नहीं सकते। दो हज़ार अठारह उन्नीस की बात है। तो एक तरीके से भारत ने मतलब मार्केट को ही बंद करके रखा हुआ था, लेकिन अब भारत ने पता है कि भाई ईवी पॉलिसी बहुत ज्यादा जरूरी है, तो फिर फाइनली जो कंप्लीटली बिल्डअप कार्स है, सीबीयू जिनको बोलते हैं, तो अगर आप चार हजार करोड़, चार हजार एक सौ पचास करोड़ तक आप यहां पे मैन्युफैक्चर करते हो तो हम इसको माफ कर देंगे इंपोर्ट ड्यूटी को, ठीक है। तो ये चीज है। अब यूरोपियन कमीशन अक्टूबर ने ये बोला था, मतलब उन्होंने एंटी सब्सिडी इन्वेस्टिगेशन लॉन्च की थी कि जो बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल है उनका जो इंपोर्ट हो रहा है चाइना से, तो उस पर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन था। तो इन्वेस्टिगेशन में ये दिखाया कि सबसे पहले तो बीई, जो बीईवी वैल्यू चेन्स है बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल चाइना में, वो बहुत ज्यादा बेनिफिट कर रहा है इलीगल सब्सिडाइजेशन से, यानी कि चाइना कितनी भी सब्सिडी दे देगा जो कि मार्केट नॉर्म्स के खिलाफ है, ठीक है ना। अब फर्क नहीं पड़ता कि किसको इंजुरी हो रही, कोई बर्बाद हो रहा है, कोई देश बर्बाद हो रहा है, कोई कंपनी बर्बाद हो रही ना। चाइना एग्रेसिव पॉलिसी जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर उसने बना के रखी है। तो कमीशन जो है अभी जो इन्वेस्टिगेशन की फाइंडिंग से कमीशन स्टैब्लिश कर देगा कि क्या यूरोपियन यूनियन के इंटरेस्ट में है कि जो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस है चाइना कर रहा है वो सही है। अब देखिए अभी यूरोप में बहुत ज्यादा डिमांड है, अभी अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस चाइना कर रहा है, सारे इलेक्ट्रिक व्हीकल मैक्सिमम, क्योंकि अभी हमने देखा कि 66% जो बैटरी सप्लाई करता है वो चाइना में है, वो चाइना की कंपनी है CATL। तो अब यूरोप ये सोच रहा है कि भाई चाइना ऐसे तो मोनोपोली क्रिएट कर देगा, हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, तो इसीलिए वो भारत की तरफ मुड़ेगा, है ना। और यहां तक अमेरिका ने तो वार्न भी किया है कि चाइना का इलेक्ट्रिक व्हीकल ऐसी की तैसी करेगा अमेरिका की। तो ये हटाने के लिए भारत के पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। देखेंगे आगे क्या होता है, लेकिन कहीं ना कहीं अभी तो चाइना इलेक्ट्रिक व्हीकल में बाजी मार रहा है। अभी तो उनकी BYD एक नई कार यहाँ पे लॉन्च हुई, मैंने कहा ये कौन सी कार, मैंने कहा चाइना के, ओ खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Siddhant Agnihotri signing off.